इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. जब भी बात यह होती है कि Mood कैसे ठीक होगा, Energy का लेवल कैसे इंप्रूव होगा, तो आपके दिमाग में हमेशा घुसती हैं दवाइयां। आपके दिमाग में हमेशा घुसता है मनोरंजन का साधन। आपको लगता है कि एक पिक्चर देखेंगे तो Mood सही हो जाएगा, आपको लगता है कि ये यूट्यूब पे ये चीज देखेंगे तो Mood सही हो जाएगा, आपको लगता है कि कोई दवा खा लेंगे तो इससे Mood सही हो जाएगा, Energy का लेवल बेटर हो जाएगा। आज मैं बात करूंगा कि खाने में आपको क्या परिवर्तन चाहिए जिससे आपका Mood भी बेहतर हो और आपका Energy का लेवल भी ठीक रहे। ये साइंटिफिक कंटेंट है, इसको बिल्कुल ध्यान से देखिए। नाउ क्या जो फूड है या खाने की जो चीजें हैं आपकी Energy और आपके Mood को ठीक रख सकती हैं। साइंस ऐसा मानती है कि अगर आप डाइट के पैटर्न को ठीक करें तो आपका मेटाबॉलिज्म इंप्रूव रह सकता है, और अगर ऐसा है तो आपके ब्रेन की जो केमिस्ट्री है वो बेटर होगी एंड अल्टीमेटली आपका Mood, आपका Energy का लेवल बेटर होगा। इसलिए फूड बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। नाउ ध्यान से देखिए, जो आप खाना खाते हैं आप अपनी बॉडी को कैलोरी सप्लाई करते हैं। अगर आप एक्सरसाइज करते हैं थोड़ी सी तो आपकी जो बॉडी है वो कैलोरीज को बर्न करती है, एफिशिएंटली काम करती है। जो फूड है वो अगर आप उस तरह का खाते हैं जो आपकी ब्लड शुगर को स्टेडी रखती है तो आपका Mood हमेशा बेटर रहता है। तो इसलिए बहुत सारी खाने की चीजें ऐसी हैं जो आपकी जो बॉडी है उसके अंदर जो फील गुड हार्मोन्स होते हैं उनको ट्रिगर करने की या इंक्रीज करने की ताकत रखती हैं। तो खाना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके Mood को अपबीट रखने में एंड आपकी Energy के लेवल को ऊपर रखने में। सबसे पहले देखिए ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट का जहां तक सवाल है, इसको गोल्ड माइन कहा जाता है, गोल्ड माइन फॉर Energy. <coughs> जहां तक ब्रेकफास्ट का सवाल है, अप्रॉक्सीमेटली एक घंटे के अंदर आपको सो के उठने के अंदर ब्रेकफास्ट करना चाहिए। नाउ जब ब्रेकफास्ट की हम बात करते हैं तो ये Mood आपका थ्रू आउट the day ठीक रख सकता है, लेकिन इसमें प्रॉपर अमाउंट के फाइबर होने चाहिए, जो न्यूट्रिएंट हैं वो होल ग्रेन से ठीक होने चाहिए, थोड़ा लीन प्रोटीन होना चाहिए, गुड फैट्स होना चाहिए, एंड थोड़ा सा नट्स आप इस्तेमाल करिए। तो ब्रेकफास्ट अगर आप टाइम से लेंगे और उसके कंस्टिट्यूएंट ठीक रहेंगे तो मान के चलिए कि पूरे दिन आपका जो Mood है वो ठीक रहेगा। नंबर टू, कार्बोहाइड्रेट्स। बहुत सारे लोग कार्बोहाइड्रेट्स से दुश्मनी पाल के चलते हैं, ये सच्चाई नहीं है। आपको कार्बोहाइड्रेट स्मार्टली चूज करने की जरूरत है। जो कार्बोहाइड्रेट से यही आपकी जो Energy है उसको बूस्ट करते हैं। आपकी जो बॉडी है फ्यूल के नाम पे कार्बोहाइड्रेट्स को पहचानती है। जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं वो आपकी बॉडी के अंदर सेरो-, सेरोटोनिन का लेवल बढ़ाते हैं, इसे फील गुड हार्मोन भी कहा जाता है। यह बात बिल्कुल सही है, जो सिंपल शुगर्स हैं, जो आप शुगर लेते हैं या आप I mean इस तरह के कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, आप मिठाइयां खाते हैं, जलेबी खाते, इनको आपको अलग करने की जरूरत है। लेकिन होल ग्रेन्स जैसे ब्रेड में होते हैं, ब्राउन राइस में होते हैं, सीरियल्स में होते हैं, ये पावर हाउसेज हैं जो आपको हेल्प करते हैं। तो इसलिए होल ग्रेन्स आपको खाने की जरूरत है, क्योंकि ये आपके ब्लड शुगर को लेवल को स्टेडीली मेंटेन करते हैं एंड आपका मूड ठीक रहता है। जब भी आप नाश्ता करते हैं या अदरवाइज थ्रू आउट the day आपको लीन मीट्स जरूर यूज करने चाहिए, चाहे वो स्किनलेस चिकन हो, चाहे वह लीन पोर्क हो, चाहे लीन बीफ हो, whatever is your choice, लेकिन जो लीन प्रोटीन है वो आपको जरूर इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि जो लीन प्रोटीन है उसमें एक अमाइनो एसिड होता है जिसे कहते हैं टायरोसिन। जो टायरोसिन है हमारी बॉडी के अंदर टू केमिकल्स को बढ़ाता है जो ब्रेन केमिकल्स के नाम से जाने जाते हैं। Number one is the dopamine, the second is the norepinephrine. ये आपको फोकस रखने में मदद करते हैं, आपको अलर्ट रखने में मदद करते हैं। जब भी आप चिकन या इस तरह की चीजें लेते हैं तो आपके बॉडी में विटामिन बी ट्वेल्व का लेवल ठीक होने से आपकी नींद की प्रॉब्लम ठीक होती है एंड आपका डिप्रेशन की प्रॉब्लम भी ठीक होती है। जो डाइट है उसमें आपको स्मॉल अमाउंट फ्रीक्वेंट मील लेने की जरूरत है, सो that आपकी जो ब्लड शुगर का लेवल है वो स्टेडी रहे। आप रोज अगर चार-चार घंटे में कुछ खाते हैं तो ब्लड शुगर का लेवल ठीक रहेगा, तो आपका मूड भी ठीक रहेगा, आपका एनर्जी का लेवल भी ठीक रहेगा। जो फाइबर है वो जरूर चाहिए। फाइबर डायरेक्टली एनर्जी के लेवल को कैसे ठीक करेंगे जरा समझिए। जो फाइबर जब आप लेते हैं तो ये ब्लड शुगर के लेवल को स्टेडी करके रखते हैं, तो आपका इंसुलिन का लेवल अनावश्यक ऊपर नीचे ऊपर नीचे ये नहीं होता है। अगर स्टेडी ब्लड शुगर होगा जिसमें फाइबर आपको हेल्प करेंगे तो आपका मूड ठीक रहेगा, अपबीट रहेगा। नाउ ग्रीन वेजिटेबल्स जरूर शामिल करें खाने में। क्यों करना है? क्योंकि ग्रीन वेजिटेबल्स में होता है फोलेट या फोलिक एसिड करके जिसे आप जानते हैं। जो फोलेट्स होते हैं आपके मेंटल डिप्रेशन की जो पॉसिबिलिटी है उसको हमेशा लो करके चलते हैं। फोलेट कहां से मिलेगा? पालक खाएं आपको फोलेट मिलेगा। जितनी भी लेग्यूम्स आप दालें खाते हैं उसमें आपको फोलेट मिलेगा। जो आप नट्स खाते हैं, चाहे बादाम खाएं चाहे अखरोट खाएं, उसमें आपको फोलेट मिलेगा। जितने भी सिट्रस फ्रूट्स आप खाते हैं उनमें आपको फोलेट मिलता है। और जितने भी फ्रेश प्रोड्यूस हैं या फ्रूट्स हैं वो जरूर इस्तेमाल करना चाहिए। ये आपको हाइड्रेट करके रखते हैं, ये एनर्जी के सोर्सेज होते हैं, इनमें वाटर, विटामिन एंड मिनरल्स काफी अच्छी मात्रा में होते हैं। जहां तक ड्राई फ्रूट्स का सवाल है, साइंस ऐसा मानती है कि इनके जो कंपोनेंट्स हैं या कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं ये आपको बहुत मदद करने की ताकत रखते हैं। जब भी हम ड्राई फ्रूट की बात करें, चाहे कैश्यूज की बात करें, आलमंड्स की बात करें, वॉलनट की बात करें, इनमें प्रोटीन ठीक मात्रा में होता है, इनमें फाइबर ठीक मात्रा में होता है, इनमें मैग्नीशियम सबसे ठीक मात्रा में होता है। जो मैग्नीशियम है ये की रोल प्ले करता है शुगर को एनर्जी में कन्वर्ट करने में। तो जो मैग्नीशियम है वो ठीक चाहिए। आप जो होल ग्रेन्स लेते हैं उनमें मैग्नीशियम की मात्रा ठीक होती है। जितने भी नट्स होते हैं उनमें मात्रा ठीक होती है।
Now look at the dark chocolates. जो डार्क चॉकलेट जब आप लेते हैं तो आपका जो Mood है वो बूस्ट होता है, Energy का लेवल भी ऊपर जाता है। इसलिए कि जो चॉकलेट होती हैं उनमें कैफीन होती है, उनमें थियोब्रोमीन नाम का एक केमिकल होता है। ये दोनों जो चीजें हैं स्टिमुलेंट की कैटेगरी में आती हैं, आपके Mood को अपबीट करती हैं, आपके Energy का जो लेवल है उसको बढ़ाती हैं। इसलिए डार्क चॉकलेट इस्तेमाल करिए। जबकि आपको लगता है कि Energy डाउन है, आपका Mood लो है, एक कप कॉफी चाहिए। एक जो कप कॉफी है ये दुनिया का सबसे इंपॉर्टेंट आइटम है जो इस्तेमाल किया जाता है। ये थोड़े समय के लिए आपको Mood को बूस्ट करेगा, आपके Energy के लेवल को ऊपर ले जाएगा, ये आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ाएगा, ये आपका मेंटल फोकस बढ़ाएगा, आपका मेंटल Energy बढ़ाएगा। लेकिन ये जो रिस्पॉन्स है शॉर्ट टर्म है, लंबे समय के लिए नहीं है। अगर आप पानी कम पीते हैं, आपके बॉडी पानी की डेफिसिट में है, तो आपको आई मीन Mood भी नीचे की तरफ रहेगा, Energy का लेवल लो रहेगा। मेटाबॉलिज्म को ऊपर करना है तो आपको पानी चाहिए, इसलिए पानी की मात्रा को बढ़ाइए। एनर्जी ड्रिंक्स जो कमर्शियली मार्केट में अवेलेबल होते हैं वो कभी कभार इज ऑल राइट। एक्चुअली इन सब में सिंपल कार्बोहाइड्रेट भरे होते हैं, तो इसलिए ये हाई कैलोरी होते हैं, न्यूट्रिएंट बहुत कम होते हैं, तो कभी कभार की बात अलग है, बट ऑन अ रेगुलर बेसिस आपको एनर्जी ड्रिंक पर रिलाई नहीं करना चाहिए। जहां तक, जहां तक एक्सरसाइज का सवाल है, एक्सरसाइज सबसे ट्रस्टेड, सबसे ज्यादा ट्राइड वो वे है जिससे Mood बूस्ट होता है और Energy का लेवल ऊपर जाता है। तो इसलिए एक्सरसाइज भले ही आप 15 मिनट करें, लेकिन ये आपको हेल्प करेगी। एक्सरसाइज आपके डिप्रेशन को कम करेगी, आपके Energy के लेवल को ऊपर ले जाएगी। तो अगर ध्यान से आप देखें कि अगर आपका Mood लो है, आपको Energy का लेवल लो लगता है, तो आपको किसी दवाई की जरूरत नहीं है, आपको किसी मूवी जाने की जरूरत नहीं है, आपको यूट्यूब पे किसी फिल्म देखने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ अपनी डाइट पर कुछ चीजों पर ध्यान से देखने की जरूरत है जो आपके Mood को अपबीट कर सकती हैं, जो आपके Energy के लेवल को ऊपर कर सकती हैं। ये दोनों काम को आपको अगर करना है तो डाइट के पैटर्न, डाइट के कॉन्स्टिट्यूएंट्स एंड डाइट के अलग-अलग चीजें, उन पर आपको ध्यान देने की जरूरत है। तो फूड के जरिए कैसे अपने Mood को अपबीट करें, Energy के लेवल को कैसे बढ़ाएं, इसको समझने में अगर ये वीडियो हेल्प करता है जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.